सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु निरंकार दातार, आप साध संगत माँ का शुक्राना करते हुए आप सबके आशीर्वाद से दासी ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी, आज के विचारों का टॉपिक है कि मानव की सेवा ही भगवान की सच्ची सेवा है। साध संगत जी कहते हैं, ईमानदारी से जितना भी कमाओ उसका कुछ हिस्सा सेवा कार्य में समर्पित जरूर करना चाहिए। कहीं ऐसा न हो कि कमाते कमाने में ही हमारा जीवन का विसर्जन हो जाए। कुदरत हमें हर रोज 1440 मिनट बख्शती है। अब यह हम पर निर्भर करता है कि हम उनका कैसा उपयोग करते हैं। 1440 मिनटों में से हम भले ही 1400 मिनट दुनियादारी में दे दें, पर 40 मिनट भक्ति के लिए निकालते चलें तो जीवन सफल हो जाए। सेवा में है प्रभु की भक्ति, अगर यह मान लिया होता तो मानव सेवा में सबने ध्यान दिया होता। तन,मन,धन से जो भी मानव सेवा पर उपकार करे, मालिक अपनी दया कृपा से वह सेवा स्वीकार करे। ये लहरे के छोटी सी सेवा बहुत बड़ी परवान हुई, श्री राम के सेवकों में उसकी भी पहचान हुई। सेवा से ही सुख मिलते हैं, अगर यह जान लिया होता तो मानव सेवा में सबने ध्यान दिया होता। सतगुरु तो हर मानव को स्वीकार किया करते हैं, जोरे सम पत्थर में हीरा ढूंढ लिया करते हैं। जिस सेवा में सेवक का ही स्वार्थ छिपा होता है, उस सेवा व्यापार का आदर कभी नहीं होता है। भाव समर्पण वाला तो लाचार नहीं होता, होता शोभा धरा धाम की भार नहीं होता। सेवा को सर्वोच्च लक्ष्य जो मान लिया होता, तो मानव सेवा में सबने ध्यान दिया होता। कितना सुंदर हमें समझाया गया है कि मानव की सेवा ही भगवान की सेवा है। इसी पर आधारित दासी एक छोटी सी story भी आप जी के चरणों में रखेगी, आप जी वो भी प्रमाण करना, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करना। साध संगत जी, कहते हैं, राजा सुंदर सिंह के नगर में कुछ दूरी पर एक गांव के मंदिर में साध्वी गौरीबाई रहती थी। राजा ने जनता की सेवा के उनके कई किस्से सुन रखे थे, कई कहानियां सुन रखी थी। वह अपने गांव के लोगों का बहुत ध्यान रखती थी और ईश्वर पूजा में व्यस्त रहती थी। इसके साथ ही वह समय निकालकर गांव वालों की मदद भी किया करती थी। वह हर किसी के दुख दर्द को अपना दुख दर्द समझती थी। गांव वाले भी उनके प्रति अत्यंत श्रद्धा रखते हुए उन्हें प्यार से गौरी माई कहकर बुलाते थे। राजा सुंदर सिंह ने जब उनके बारे में सुना तो वह उनसे मिलने जा पहुंचे। गौरी बाई के दर्शन करके और उनकी बातें सुनकर राजा बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने सोचा कि उन्हें कुछ भेंट करना चाहिए। उन्होंने गौरी बाई को पचास हजार स्वर्ण मुद्राएं दी। पहले तो साध्वी ने उन्हें लेने से इनकार कर दिया, पर राजा के बार बार अनुरोध करने पर उन्होंने उसे स्वीकार कर लिया। किंतु उन्होंने राजा के सामने एक शर्त रख दी कि इन मुद्राओं को गरीबों के बीच बांट दिया जाना चाहिए। राजा को बहुत हैरानी हुई। उन्होंने कहा, ये मुद्राएं आपके लिए हैं, इन पर तो आपका अधिकार है। इस पर साध्वी ने मुस्कुराकर कहा, राजन, आप ठीक कहते हो, इन मुद्राओं पर मेरा अधिकार है, लेकिन मुद्रा मुझ पर तो गांव वालों का अधिकार है। मैं तो इनकी सेविका हूँ, इसलिए मुझसे पहले इस पर गांव वालों का हक बनता है। इस पर राजा ने कहा, आप धन्य हैं, पर आपकी भी तो कुछ ज़रूरतें हैं। गौरीबाई ने कहा, राजन, आप मेरी चिंता ना करें, मैं तो अकेली हजारों गांव वालों का ध्यान रखती हूँ और ये हजारों गांव वाले भी मेरा ध्यान रखते हैं। फिर मुझे भला किस चीज़ की क्या ज़रूरत होगी जिसकी पूर्ति ना हो सके। मैं बस गांव वालों को सुखी देखना चाहती हूँ, इनके सुख में ही मेरा सुख है, इसलिए ये मुद्राएं सही जगह जा रही हैं। इससे आपका दान भी सफल हो रहा है। गौरीबाई की इस बात का राजा पर इतना असर हुआ कि उन्होंने खुद भी आजीवन गरीबों की सेवा, मानवता की सेवा करने का प्रण ले लिया। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी अक्सर हमें अपने विचारों द्वारा समझाते हैं कि सेवा छोटी या बड़ी नहीं होती। अगर हम सेवा कर रहे हैं और मन में अहंकार है तो फिर वह सेवा व्यर्थ हो जाती है। जो सेवा समर्पित भाव से की जाती है, वही सेवा सफल होती है। निरंकार का एहसास है तो फिर अभिमान नहीं रह सकता, और अगर अभिमान है तो निरंकार नहीं रह सकता। सेवा विनम्रता के साथ की जाती है। सेवा करते हुए अगर कठोर वचन निकल गए या हमारी सोच दूषित हो गई तो सेवा व्यर्थ है। जितना हम अहंकार से अपने आप को दूर रख सकें जीवन में उतना ही हमें लाभ है। अहंकार का भाव कम से कम सेवा के मैदान में तो बिल्कुल ही ना हो। सेवा करने वाला अपने आप को गिनवाता नहीं है, बल्कि समर्पित भाव से सेवा में लगा रहता है। शुक्राने का भाव हमेशा हमारे मन में बना रहे कि निरंकार ने कृपा की है तभी इस शरीर से सेवा हो पा रही है। जहाँ सेवा का नाम आता है वहाँ तन्मयता और अनुशासन विशेष महत्व रखता है। चेतनता के साथ सेवा में योगदान दें। सेवा करते समय फल की इच्छा नहीं करनी, बल्कि सोचना भी नहीं कि हम सेवा कर रहे हैं। सेवा का फल तो सिर्फ सेवा ही है। अगर हमने कोई काम किया और फिर उसका ढिंढोरा पीट दिया कि देखो मैंने ये काम किया है, वरना तो यह संभव ही नहीं होता, यह ठीक नहीं है। निरक्षित और निष्काम सेवा अमृत के समान है। मन में निर्मलता रहेगी तो निरंकार जैसा चलाना चाहता है वैसे ही हम चलते चले जाएंगे। अपने मन की ना चलाते हुए सहजता के साथ हर हाल में शुक्र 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 करते रहेंगे। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने बताया है कि सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने भी कहा है कि गुरु का वरदान है सेवा। सेवा सिमरन सत्संग के प्रति सजगता रखते हुए हमेशा निरंकार के एहसास के साथ जीवन बीते, क्योंकि निरंकार ही महत्वपूर्ण है। इस तरह हमें सतगुरु ने समझाया है कि हमने सेवा करके जतलाना नहीं है और हमने अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली समझना है कि सतगुरु ने हमें सेवा के लिए चुना है। हम सतगुरु का हर पल सतगुरु निरंकार दातार का शुक्र शुक्र करते चले जाएं और यही आशीर्वाद मांगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हम इस तन से सेवा कर पाएं, इतनी हमें शक्ति देना दाता। हे मेरे मालिक दीनदयाल, इतनी शरीर को शक्ति देना कि हम तन मन धन तीनों से हम सेवा सिमरन सत्संग करते चले जाएं और आशीर्वादों के पात्र बनते चले जाएं। धन भी हमें देना दाता, धन से भी हम संतों की सेवा कर पाएं और मन भी हमें इतना स्वस्थ देना कि हम सत्संग में जाएं और तन भी इतना स्वस्थ कि हम तन से भी सेवा करें, मन से भी सेवा करें और धन से भी सेवा करें।
इन्हीं शब्दों से दासी सबके भले की कामना करते हुए सिमरन करवाएगी। सभी ने सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। आज संगत जी बड़े प्यार से कहना Dhan nirankar ji.